आज़ादी की लड़ाई में meerut का योगदान किसी से कम नहीं है और इतिहास के पन्ने meerut के क्रांतिकारियों से भरे पड़े हैं। हम आज यहाँ खड़े हुए हैं VICTORIA PARK में। ये वो जगह है जहाँ पे आज़ादी का बिगुल बजा था और 10 मई अट्ठारह सत्तावन में जब क्रांति हुई थी तब meerut की जेल से पचासी क्रांतिकारियों को आज़ाद करा के यहाँ लाया गया था और यहीं पे जहाँ पे मैं खड़ा हूँ वहाँ पे मंच पे आज़ादी का बिगुल बजाया गया था। ये और सबसे बड़ी बड़ी मज़ेदार बात यह है कि यहाँ पर आखिरी बार गुलाम भारत में आखिरी बार कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। इसके अलावा अधिवेशन हुआ था और इसके बाद यहीं से घोषणा की गई थी कि अगला अधिवेशन आज़ादी मिलने के बाद किया जाएगा। VICTORIA PARK अपने अपने आप में इतिहास समेटे हुए है, लेकिन आज़ादी के सत्तावन साल तक प्रशासन को इसकी कोई खैर खबर नहीं रही। यहाँ पे जो मंच था पूरा जर्जर हालत में हो गया था और यहाँ पे लोग ढूंढते थे कि आज़ादी का वो स्थल कहाँ पे है। 2006 में कमिश्नर देवदत्त शर्मा और डीएम मुकेश मिश्रा ने इसकी सुध ली और इसको एक खूबसूरत अंदाज में बनाया गया है। टाइल्स लगाई, पत्थर लगा के उनमें पचासी सैनिकों के नाम दर्ज किए गए। VICTORIA PARK अपने अंदर आज़ादी की यादों को समेटे हुए है और इसके लिए शासन ने और प्रशासन ने 2006 में पहल करते हुए जो मंच बनाया था और जिनमें पचासी उन क्रांतिकारियों का नाम जिक्र जिक्र है जो जेल से तोड़ के उनको बाहर लाया गया था ताकि वो अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष कर सकें। हम इस बारे में शहर के प्रसिद्ध इतिहासकार डॉक्टर अमित पाठक से जानना चाहेंगे कि इस VICTORIA PARK का आखिर महत्व क्या है और वर्तमान में इसकी हालत क्या है। सर, VICTORIA PARK अपने आप में बहुत अनूठा है और ये इतिहास इसके अंदर समेटे हुए, पहले जेल भी रहा करते थे। अब बताइए कि क्या है, आप अपने बताइए कि VICTORIA PARK का क्या महत्व है।
देखिए, VICTORIA PARK का अगर भारत के अंदर देखा रहा है पूरे महाद्वीप में, तो एक स्थान ऐसा जो हम लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण है, पूरे विश्व, मतलब सिर्फ meerut के हिसाब से नहीं और रा-, राज्य के हिसाब से नहीं, किंतु राष्ट्र के हिसाब से, तो वो VICTORIA PARK है। उसका कारण ये है कि इसी स्थान पर यहाँ से लेके जो अब हाइडल कॉलोनी है, इस पूरे क्षेत्र में एक जेल हुआ करती थी। तो पिचासी सिपाही जो, अ, अ, जिन्होंने 24 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को पहली बार अंग्रेजी अफसरों का, मंगल पांडे की घटना तो हो गई थी बैरकपुर में कलकत्ता के पास, वो खत्म हो गई। उसके बाद उनके साथ अकेले थे मंगल पांडे, उनके साथ कोई खड़ा नहीं हुआ। meerut में पिचासी सिपाहियों ने एक साथ अपने सीओ का ऑर्डर मानने से इनकार किया 24 अप्रैल को, और उनको यहाँ इसी परिसर में जो स्थिर, जेल स्थित थी वहां पे उनको जाके कैद किया।
जब 10 मई अठारह सत्तावन को क्रांति meerut में प्रस्फुटित हुई तो क्रांतिकारी सिपाहियों ने सबसे पहला हमला जाकर इस जेल पर किया, इस जेल को तोड़ा और अपने सिपाहियों साथियों को छुड़वाया और वहीं से ही अठारह सत्तावन की राष्ट्रीय क्रांति का उद्घोष हुआ। तो इस स्थान से क्रांति की शुरुआत एक प्रकार से इसी स्थान से हुई है और इसी स्थान से भारत की आज़ादी की लड़ाई की शुरुआत हुई है। ये स्थान इतना ही, यही इसकी महत्व, इतना महत्वपूर्ण तो है ही, इसके अलावा भी इसके साथ एक बहुत अति महत्वपूर्ण घटना ये जुड़ी है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो आखिरी अधिवेशन था आज़ादी से, जिसमें यह कहा गया कि अगला अधिवेशन आज़ाद भारत में होगा, तो एक प्रकार से आज़ादी का डिक्लेरेशन जिस स्थान से किया वो भी यही VICTORIA PARK है। और जो इस मंच की आप बात कह रहे थे वही मंच था जिसपे आचार्य कृपलानी उसकी अध्यक्षता कर रहे थे और पूरे भारत से आए थे, आई कांग्रेस के ही कार्यकर्ता, बीस हजार के करीब कार्यकर्ता आए थे पूरे भारत से। उसके अलावा इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए के जो सिपाही जो छूटे थे, जो वापस आ गए थे, उन्होंने भी बराबर की हिस्सेदारी इसमें की थी। तो पहला कांग्रेस अधिवेशन था जिसके अंदर आईएनए और कांग्रेस दोनों मिलकर उन्होंने अधिवेशन किया और यह डिक्लेयर किया कि अब भारत आजाद हो रहा है। तो आजादी की लड़ाई की शुरुआत और आजादी की लड़ाई का डिक्लेरेशन नवंबर 46 में कि अब भारत आजाद हो रहा है, दोनों इसी स्थान से हुए हैं। तो भारत के हिसाब से मॉडर्न हिस्ट्री में भारत की इससे ज्यादा महत्वपूर्ण स्थान पूरे भारत में कोई।
जीर्णोद्धार, उसकी जीर्णोद्धार की ज़रूरत है, टाइल्स टूट रही है, दीवारें टूटी हैं, वहाँ पे साफ सफाई भी नहीं है, जो इतना ऐतिहासिक है, तो आपको लगता है कि इसमें क्या होना चाहिए?
देखिए, इसके अंदर वो अवश्य भारत का पूरे भारतीय इतिहास में सबसे ऐतिहासिक स्थल वही है जहाँ पे वो स्मारक बना है, क्योंकि यहीं से भारत के आज़ादी का डिक्लेरेशन हुआ है। तो इसका रखरखाव होना चाहिए। एमडीए ने, meerut डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बहुत ही अच्छा कार्य करके, इससे पहले तो उसके बहुत ही बुरी व्यवस्था थी, उन्होंने इसको पूरा जीर्णोद्धार किया और जैसा हम देखते हैं इसको, वो उसको आपको हमें देखने को मिलता है। किंतु अब इसका आगे किस प्रकार रखरखाव हो, इसकी एक, इसका एक, एक किसी भी विभाग को इसको सौंप देना चाहिए कि वो विभाग की जिम्मेदारी हो कि वो इसका रखरखाव साल दर साल करता रहे, तो उससे इसका रखरखाव सरल हो जाएगा और छोटी-मोटी मरम्मत जो होती है जिसके लिए हमें परेशान होना पड़ता है वो सब अपने आप ही होती रहा करेगी।
सब कुछ था ठीक था, लेकिन नगर निगम और संबंधित विभागों की लापरवाही के कारण आज यह जर्जर हो गया है। यहाँ की टाइल्स टूट रही हैं और सीढ़ियाँ टूटी पड़ी हैं और यहाँ पर लोग लोग ये आते हैं, यहाँ पे सफाई भी नहीं है और जो गेट पे लोग खड़े होते हैं उनको ठीक तरह से जानकारी नहीं देते हैं। यही कारण था कि आज़ादी का एक खूबसूरत धरोहर आज ये गुमनामी के अंधेरे में डूबा हुआ है। आज इस वक्त VICTORIA PARK में लोग आते हैं, क्रिकेट मैच खेलते हैं, यहाँ प्रैक्टिस होती है। इस इतना खूबसूरत जगह, ऐतिहासिक जगह होने के बावजूद भी प्रशासन ने इसको धरोहर भी घोषित कर रखा है, लेकिन धरोहर को कैसे मेंटेन करना है इसके लिए भी प्रशासन की तरफ से कोई काम नहीं हो रहा है। कैमरामैन किशन सुल्तान के साथ ज्ञान प्रकाश, janwani news.